प्रभुपाद ने यह नहीं बताया प्रभुपाद ने वह नहीं बताया अभी किसी को यह लग सकता है कि इधर जाके सुनना चाहिए उधर जाके सुनना चाहिए ये किताब पढ़ना चाहिए वो किताब पढ़ना चाहिए लेकिन ये समझने वाली बात ये है कि मुझे भक्ती में लगना चाहिए ये फेत मेरे हिर्दय में कौन ले दिया शिल प्रभुपाद में मैं भक्ती में जुड़ने से पहले क्या जीवन में कर रहा था क्या क्या काम कर रहा था उन सब को छोड़ना है और हरे कृष्ण महामंतर को करना है चार नियम को करना है ये मेरे दिमाग में किस ने डाला शिल प्रभुपाद की कितावन है शिल प्रभुपाद ने तो इस भक्त कौन बनाया प्रभुपाद ने बनाया फिर जाके हमें पता चला ना कि ये आचारे हुए हैं ये आचारे हैं ये भी कोई पुस्तक है ये भी कोई बाबाजी है या ये बी कोई सन्त है यह सब हमें बाद में पता चला नहीं अगर हमें प्रभुपात की किताब मिलती थी तो हम तो पता नहीं कौन से दुनिया में क्या कर रहे होते भोत एक जगत में कितने अंदर हम पूरा गलत कामां में फसे हुए थे तो हमें वहां से निकलने की और भक्ती में लगने की जो प्रेड़ना दिया वो प्रभुपाद ने दिया और जो पूरा प्रचार विस्व में है वो प्रचार करने की प्रेड़ना अगर कोई आज विस्व में प्रचार कर भी रहा है आजम देखेंगे कि बहुत सारे तरह के आश्रम और बहुत सारे तरह के संस्ताइं विदेशों में भी हैं वो भी परचार कर रहे हैं लेकिन ये प्रेड़ना किस ने दी कि विदेश में आप जाके परचार कर सकते हैं प्रभुपाद में और क्योंकि प्रभुपाद के जाने से पहले अगर कोई सन्यासी समुद्र को पार करके जाता है तो उसकी सन्यास खतम मतलब वो आथोराइज नहीं रह जाता ये ऐसा नियम था कोई भी सन्यासी बाहर नहीं जा सकता प्रभुपाद गए और उन्होंने खुद तो वो सन्यासी बने रहे और सन्यासी बना दिये वो एक सन्यासी प्रभुपाद बाहर गई वहां से कई सन्यासी ले कर आए और तो यह चीज़ समझना चाहिए की मुझे भक्ति में लाया कौन किसकी किताब पढ़के मैंने ये कन्विक्शन लाया कि हाँ भक्ती करनी चाहिए ये इंपोर्टेंट है तो प्रवपाद की किताब जो है वो हम पढ़ेंगे मतलब पहले उनको समझना है और फिर तब तो हम ये जानेंगे भई हाँ प्रवपाद ने हमें लाया है बक्ती में जो यू टर्न मेरे जीवन में आये वो प्रवपाद की विज़े से आया है बक्ती में मैं जुड़ा भगवान को समझा क्रिष्ण को समझने का जो तक्त है कृष्ण का है वो प्रभभात के जिए समझ में आए फिर तो हमें लगा कि अच्छा ये है वो है दुनिया वर की चीज़ हमें बाद में पता चली ना तो जो इसलिए इस प्रभभभभात को जगत गुरु हम कहते हैं जगत गुरू शील प्रवपाद, जगत गुरू ऐसे बोलने के लिए नहीं बोल रहे हैं, वो हैं जगत गुरू, उन्हें जाके पूरे विस्स में इसका प्रचार किया है, वही जाके पहले भारत देश से बाहर वही निकले हैं, समुद्र पार करके गए हैं, और इसको प्रच विस्त में अगर सबसे ज़्यादा जो है गीता का अनुवाद किया गया है सबसे ज़्यादा लेंग्वेज में सबसे ज़्यादा भासाओं में तो प्रभुपात की गीता का हुआ है हर जगे मिल पूरे विस्त में आज आपको सुद्ध बैशनो भोजन मिल सकता है ये कौन किस किसकी वज़े से प्रभुपात की वज़े से आप विष्ट के ऐसे द्वीप जो हां पर दूर दूर तक कुछ नहीं है चोटा सा द्वीप है उसमें भी आपको सुद्ध वैश्न भोजन मिल रहा है कृष्ण नाम हो रहा है संकीतन हो रहा है रादा कृष्ण के विग्रे की तो यह जो कृष्ण भक्ती का प्रचार है वो प्रभुपात ने किया है इसलिए वो जगद गुरी है तो प्रभुपात का चार जो उनका क्वाल्टी यहां बताएंगे कि भक्ती में पूरी तरह से वो सुद्ध भक्त तो थे ही और मैच्चियोर थे परिपक्क भक्त थे और सास्त्र में पूरी तरह से ग्यान था सास्त के लावा वो भूत एक प्रेक्टिकल नॉलेज भी था सास्त्र को कैसे प्रजेंट करना है ताकि जो सुनने वाला है वो समझे ब्याग्यानिक को कैसे समझाना है गरस्त को कैसे समझाना है सब जो है उनको पता था हर तरह का नॉल इतना ही बड़ी संस्था चलाई उस समय उस आज से 50 साल पहले जब संस्था को बनाया है वहां पे इमेल और वाट्साप फेस्बुक नहीं था वहां पे सब पत्रों में पत्राचार होता था टेलीफोन बहुती रेर था मोबाइल तो था ही नहीं तो उस समय उन्होंने इतनी ब जो था चोथा उनका जो एक ब्यक्तित तो था वो बहुती आकरशक था जो अमेरिका के युवा लड़के लड़कियां जो किसी की नहीं जिनका नियम था कि तीस साल से उबर वाले के नहीं सुनना वो प्रभुपात के सिस्सु बन रहे हैं प्रभुपात की वज़े से सारे गलत काम छोड़ रहे हैं, ये उनका करिज्मा था, उनको साड़ी पहनना सिखाया, उनको धोती पहनना सिखाया, तिलक लगाना सिखाया, उनको सुद्ध वैशनो साकारी, वैशनो भोजन प्रसाद खाना सिखाया, तो इस तरीके से आज जो है, हम एक में चीज़ पर फोकस करेंगे, प्रभुपाद के लिए अपना इतना एफर्ट करेंगे, उनको ऐसे धन्यवात देते हुए कि हम सोला माला का अच्छे से जब करें चार नियम का पालन करें, और जितना ज़्यादा हो सके, इस बात को हम दूसरों को बताएं, क्रिशन भक्ती का प्रचार करें, क्रिशन के बारे में लोगों को जिससे मिलें, जिससे भी बात करें, उससे क्रिशन के बारे में जबूर बात करें, तो ये आज का मैसिज है, हरे किसना शिल्फ उपाद की जाए